हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है modals. Modals, there are two types of auxiliary verbs in English grammar, primary auxiliary, modal auxiliary. Primary auxiliary में क्या आ जाएगा, इसके अंतर्गत बी यानी कि is, are, am, was, were, do, do does, did, have, has, have, had सहायक क्रियाएं आती हैं। इनका मुख्य तथा सहायक क्रिया दोनों ही रूपों में प्रयोग किया जाता है। ये सहायक क्रियाएं काल, टेंस, वचन, नंबर व पुरुष पर्सन से प्रभावित होती हैं। मॉडल ऑक्सिलरी में क्या होगा, ये सहायक क्रियाएं मुख्य क्रिया की प्रवृत्ति और अधिक स्पष्ट करती हैं तथा मन स्थिति को व्यक्त करती हैं। ये सहायक क्रियाएं काल, टेंस, वचन, नंबर व पुरुष पर्सन से प्रभावित नहीं होती हैं। मॉडल के साथ हमेशा क्रिया की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। मॉडल्स का प्रयोग कैसे किया जा सकता है, जैसे मे है, मे का अर्थ होता है सकना। फैक्चुअल प्रोबेबिलिटी, पॉसिबिलिटी, तथ्यात्मक संभावना के लिए इसका यूज़ किया जाता है। example देखेंगे, आज वर्षा हो सकती है, it is likely to rain today, it is possible that it will rain today, it will probably rain today, it may rain today. यानी कि चार तरह से आप इसको बना सकते हैं। टू सीक परमिशन, आज्ञा लेना। example, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, मे आई कम इन। स्कूल में आपने बहुत यूज़ किया होगा, स्कूल कॉलेजेस में, जब आप अंदर जाने के लिए परमिशन मांगते हैं, अंदर आने के लिए परमिशन मांगते हैं, तो आप यूज़ करते हैं मे आई कम इन। क्या मैं तुम्हारा पेन ले सकता हूँ, may I use your pen. Good wishes, blessings, hope, शुभकामनाएं, आशीर्वाद के लिए यूज़ कर सकते हैं। example है, ईश्वर तुम्हें लंबी आयु दे, I wish you a long life, I bless you with a long life, I extend my good wishes for your long life, may you live long. ईश्वर आपको खुश रखें, may you live happily. Purpose, उद्देश्य, example है, कठोर परिश्रम करो ताकि तुम पास हो सको, work hard so that you may pass. Might, second है माइट, मे के पास्ट के रूप में इसका यूज़ किया जाता है। example है, कल शायद वर्षा हो, it might rain tomorrow. उसने कठोर परिश्रम किया, शायद वह पास हो जाए, he worked hard so that he might pass. To show lesser possibility, कम संभावना व्यक्त करने के लिए यूज़ किया जाता है, उसकी पार्टी में आने की संभावना है, he might attend the party. वह शायद भूखा होगा, he might be hungry. Second, third है कैन. सबसे ज़्यादा यूज़ अगर हम किसी का करते हैं तो इसी मॉडल का करते हैं। कैन का अर्थ होता है सकना, टू शो एबिलिटी, कैपेसिटी और स्किल, योग्यता व क्षमता दर्शाने के लिए। example है, मैं अंग्रेजी बोल सकता हूँ, I am capable of speaking English, I can speak English. मैं तुम्हारी समस्या सुलझा सकता हूँ, He is able to solve your problem. He can solve your problem. Ram car चलाना जानता है। Ram knows how to drive a car. Ram can drive a car. To give permission, आज्ञा देना, example है। तुम जा सकते हो। You are allowed to go. You are permitted to go. You can go. To show theoretical possibility, सैद्धांतिक संभावना दर्शाने में example है। धूम्रपान से कैंसर हो सकता है। Smoking can cause cancer. दुर्घटना कभी भी हो सकती है। Accident are likely to happen anywhere. तो ये थे कुछ modals जो आज हमने किए। नेक्स्ट पार्ट में हम जो रिमेनिंग modals हैं उनको करेंगे। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।